चलो जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले लेक्चर में हमने अभी क्या देखा है कि कि डिफरेंशिएशन ऑफ टी सेल्स कैसे होती है, ठीक है। तो हमारे पास पांच सेल्स की टाइप्स आ गई थी, सी डी एट बन गया था, टी हेल्पर सेल वन बन गया था, टी हेल्पर सेल टू बन गया था, टी हेल्पर सेल सेवनटीन बन गया था और टी रेगुलेटरी, ये पांच सेल्स बन गए थे। अब हम देखेंगे कि ये पांच सेल्स एक्टिव कैसे होते हैं और कैसे अपना फंक्शन परफॉर्म करते हैं। उससे पहले ये हमारी रीडिंग पिछले लेक्चर की रह गई थी, तो हम ये रीडिंग नीचे से कर लेते हैं। बस दो ही पॉइंट्स हैं इसके, ये पॉजिटिव सिलेक्शन और नेगेटिव सिलेक्शन। वही बात कहेगा जो हमने पिछले लेक्चर में पढ़ी है कि thymic cortex T cells expressing TCRs capable of binding self MHC, यानी जो एमएचसी के साथ बाइंड कर जाते हैं on cortical epithelial cells survive, वो क्या कर जाते हैं, सर्वाइव कर जाते हैं, वो सिलेक्ट हो जाते हैं। और नेगेटिव सिलेक्शन थाइमिक मेडुला में होता है ये T cells expressing TCRs with high affinity for self antigens and undergo apoptosis, मतलब जो आपकी एंटीजन को पहचान लेते हैं, सेल्फ एंटीजन को, उसको मारना चाहते हैं तो उनकी एपोप्टोसिस हो जाती है। Are become regulatory T cells, या फिर ये क्या बन जाते हैं, अलीशा ने भी क्वेश्चन किया है कि ये किस तरह बनेंगे, तो अगर वो उसको मार रहे हैं तो वो रेगुलेटरी टी सेल्स बन जाएंगे। पहले तो उनकी एपोप्टोसिस हो जाएगी, अगर एपोप्टोसिस नहीं हो रही तो वो रेगुलेटरी टी सेल बन जाएंगे। तो इस बुनियाद पे बनते हैं। और रेगुलेटरी टी सेल्स क्या होते हैं, इनका फंक्शन क्या होता है, ये बेसिकली इम्यून सिस्टम को दबाते होते हैं, इम्यून सिस्टम को कम करते हैं कि इम्यून सिस्टम ओवर एक्टिव ना हो जाए, तो इसीलिए टी रेगुलेटरी सेल्स बन जाते हैं, ठीक है। और नीचे एक उसने बात बताई है कि अगर अगर आपका ये जो जीन था ये खराब हो जाए, जीन खराब हो जाए और ये वाला सारा प्रोसेस ना हो जो उधर वो सेल्फ एंटीजन पेश कर रहा था उसको, और नेगेटिव सिलेक्शन हो रही थी, अगर आपका जीन एयर जीन खराब हो गया, ठीक है, एयर जीन खराब हो गया और आपकी एंटीजन उसको पेश नहीं कर रहा, तो क्या प्रॉब्लम्स होंगे? जब सेल्फ एंटीजन उसको पेश नहीं करेगा तो मतलब जो सेल्स हमारी सेल्फ एंटीजन के खिलाफ हैं वो भी सर्वाइव कर जाएंगे, ठीक है। तो ऑटो इम्यून टी सेल्स बन जाएंगे ना, तो ऐसे सेल्स बन जाएंगे जो हमारी अपनी ही मतलब के एंटीजन को मारना शुरू कर देंगे। ये बात समझ आई है? नहीं समझ आई? मैं इसको रिपीट करता हूं। देखिए हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि आपके जो मेडुला था ना कॉर्टेक्स का, मेडुला में क्या हो रहा था कि आपके एपिथेलियल सेल्स और डेंड्राइटिक सेल्स क्या कर रहे थे, एंटीजन शो कर रहे थे। किसको एंटीजन शो कर रहे थे? सी डी फोर और सी डी एट को शो कर रहे थे। और ये जो इसको नहीं मारता था वो सर्वाइव कर जाता था, ठीक है, और जो इनको मारता था वो मार जाता था, उसकी एपोप्टोसिस करा देती थी, ठीक है। अब लेट्स सपोज दैट कि ये जो सी डी एट है ये इसको मार देगा, इसको मार देगा एंटीजन को, तो इसको मरना चाहिए ना सी डी एट को। लेकिन ये जो एंटीजन शो करवाता था वो कौन सा जीन था?
एयर जीन था। अगर ये एयर जीन खराब हो जाता है, क्या ये एंटीजन बनेगी? क्या ये एंटीजन इसको शो होगी? एंटीजन शो नहीं होगी। जब एंटीजन शो नहीं होगी तो ये आके इसको पहचानेगा नहीं, इसको मारेगा नहीं। जब ये इसको नहीं मारेगा तो हमारी बॉडी समझेगी कि यार ये तो एंटी, किसी एंटीजन को नहीं मार रहा, मतलब इसको कर लो सिलेक्ट। इसको क्या कर लो? अब ये वाला सिलेक्ट तो हो गया है, लेकिन याद रखें ये अपनी एंटीजन के खिलाफ है, अपनी एंटीजन के। तो जब जब ये हमारे ब्लड में जाएगा, आगे जाएगा, तो क्या ये एक्शन नहीं करेगा हमारी एंटीजन के खिलाफ? करेगा। तो इस तरह हमें कौन सी डिजीज हो जाएंगी? ऑटो इम्यून डिजीज हो जाएंगी। अब समझ आया ये वाला कंसेप्ट? पक्की बात है। तो उससे कौन कौन सी ऑटो इम्यून डिजीज होती हैं, ये इस एडिशन में नहीं लिखी गई, जो है ना वो होती, जो होती है। एक सेकंड मैं दूसरा एडिशन ओपन कर लूं। ये देखें, ये यहां पे बता रहा है टिश्यू रिस्ट्रिक्टेड सेल्फ एंटीजन, अगर वो सेल्फ एंटीजन नहीं दे रहा, ठीक है, tissue restricted self antigens are expressed in the thymus due to action of autoimmune regulatory, इस जीन की वजह से होती है। डेफिशिएंसी, इस जीन की deficiency leads to autoimmune polyendocrine syndrome, ये वाली डिजीज करा देगा। ऑटो इम्यून यानी अपने ही बॉडी के खिलाफ क्या बन जाएंगे, उसकी टी सेल्स बन जाएंगे। और ये पोली एंडोक्राइन, पोली का मतलब ज्यादा, एक से ज्यादा, एंडोक्राइन सिंड्रोम यानी एंडोक्राइन सिस्टम में आपके जो है ना ये एक से ज्यादा डिजीज करा देगा। कौन कौन सी है? चार डिजीज है, आपने उनको चार को चार से याद रखना है। इंग्लिश में आप उर्दू टाइपिंग करते हुए कैसे लिखते हैं, उर्दू हिंदी टाइपिंग चार लिखते हैं, सी एच ए आर चार लिखते हैं। तो आपने चार याद रखना है कि ये चार डिजीज होती है। पहली डिजीज कौन सी है? क्रोनिक म्यूकोक्यूटेनियस कैंडिडिआसिस, ठीक है, स्किन इंफेक्शन होंगे आपको, ठीक है। उसके बाद आपको हाइपोपैराथायराइडिज्म होगा, हाइपो का मतलब कम और पैराथायराइडिज्म आपका पैराथायराइड हार्मोन कम हो जाएगा। और जब पैराथायराइड हार्मोन कम होता है तो आपके ब्लड में कौन सी चीज कम हो जाती है? कैल्शियम कम हो जाती है। और कैल्शियम कम होने को क्या कहते हैं? हाइपोकैल्शियमिया कहते हैं। और जिस पेशेंट को हाइपोकैल्शियमिया उसको क्या हो जाती है? टेटनी। वेरी गुड, माशाल्लाह आपको लेक्चर्स याद है। उसके बाद क्या है? एड्रीनल इनसफिशिएंसी, मतलब आपका जो कॉर्टिसोल जो हार्मोन है वो भी कम बनेगा। रिकरेंट कैंडिडा इंफेक्शन, आपको कैंडिडा एक जो ऑर्गेनिज्म है, पैथोजन है, उसके बार बार इंफेक्शन होंगे, ज्यादा इंफेक्शन होंगे। रिकरेंट का मतलब होता है एक से ज्यादा इंफेक्शन होना, तो आपके रिकरेंट कैंडिडा इंफेक्शन होंगे, आपको बहुत ज्यादा इंफेक्शन होंगे। तो याद करने का तरीका क्या है, फार्मूला क्या है? Without air your body will चार। तो एयर के बिना अगर एयर जीन नहीं है, उसकी डेफिशिएंसी है, तो आपकी बॉडी क्या बन जाएगी? चार बन जाएगी। ठीक है, आगे बढ़े।
अब हम देखते हैं कि हमारे पास कितने सेल्स बने थे? पांच सेल्स बने थे। रिपीट कर रहा हूं मैं, पांच सेल्स कौन कौन से थे? Cytotoxic CD eight, T helper cell one, T helper cell two, T helper cell seventeen और टी रेगुलेटरी सेल। एक एक करके पढ़ते हैं कि सी डी एट कैसे एक्टिव होगा, वो काम कैसे करेगा। बहुत आसान है, आपने पहले पढ़ा हुआ है सी डी एट को, आसान से, सिंपल से, कि यहां पर आपका क्या था, कोई भी सेल था, यहां से बाहर से वायरस आया, वायरस अंदर दाखिल हुआ। वायरस कौन सी वो थी, एंटी एंडोजीनस एंटीजन थी कि एक्सोजीनस थी? एंडोजीनस थी। तो ये आपकी एंडोजीनस आ गई। एंडोजीनस कौन सी क्लास के थ्रू रिप्रेजेंट होगी? कौन सी? वन के थ्रू रिप्रेजेंट होगी। अगर वन के थ्रू रिप्रेजेंट होगी तो कौन सा सेल एक्टिव होगा? सी डी एट एक्टिव होगा। सी डी एट किसके जरिए? टी सी आर के जरिए एक्टिव होगा। ये इसको प्रोसेस करने के लिए क्या भेजेगा कि इसको चेक करो कि इसने प्रोसेस भी किया है कि नहीं किया, सी डी एट भेजेगा। और सेकंड सिग्नल क्या होगा इसका? इंटरल्यूकिन टू। इंटरल्यूकिन टू कौन भेजेगा? टी हेल्पर सेल वन, यानी सॉरी सी डी फोर का T helper cell one, C D four का टी हेल्पर सेल वन इसका सेकंड सिग्नल भेजेगा। जब सेकंड सिग्नल इंटरल्यूकिन टू है या फिर इंटर ए, ए, इंटरफेरॉन क्या है, गामा है, गैमा है, तो फिर आपका सॉरी सॉरी ये इंटरल्यूकिन गामा नहीं आएगा इसमें, वो तो टाइप वन में होता है, वो तो, तो टी टी हेल्पर सेल वन में होता है। अच्छा, अब अगर सेकंड सिग्नल क्या है, इंटरल्यूकिन टू है, तो आपका ये क्या है, सी डी एट पॉजिटिव है, और सी डी एट पॉजिटिव फिर क्या करेगा, मुकम्मल तौर पर एक्टिव हो जाएगा। पहला सिग्नल इसको यहां से ये मिल गया सारा, पहला सिग्नल इसको ये वाला मिल गया सारा, सेकंड सिग्नल इसको सी डी फोर भेजेगा इंटरल्यूकिन टू, ये मैं पीछे वाला रिवाइज करा रहा हूँ, ठीक है, इसलिए थोड़ा आगे जल्दी से जा रहा हूं। तो ये क्या हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा। ये जैसे ही एक्टिव होगा तो ये क्या सिक्रेट करता है, परफोरेंस। क्या सिक्रेट करता है, परफोरेंस का काम क्या होता है, पोर्स बना देना। उसके बाद ये पीछे क्या भेजेगा, ग्रेनजाइम भेजेगा, और क्या भेजेगा, कस्पेज भेजेगा, और क्या भेजेगा, प्रोटीएज भेजेगा। ये जाके इसकी क्या करा देंगे, एपोप्टोसिस करा देंगे। आप खुद बताएं, आपने सी डी एट का काम पहले पढ़ा हुआ है ना, ये तो सिर्फ रिवीजन से कराना था कि सी डी एट एक्टिव कैसे होता है और उसकी वो काम कैसे करता है, फंक्शन कैसे करता है। समझ आ गया है? या मैं इसको रिपीट कर दूं एक बार? रिपीट करने की जरूरत है? समझ आ गया है? चले, ये था सी डी एट कि सी डी एट कैसे एक्टिव होता है, बनता कैसे है वो हमने पहले देखा, एक्टिव कैसे होता है और फंक्शन कैसे करता है। अब हम देखेंगे टी हेल्पर सेल वन देखेंगे। अब हम टी हेल्पर सेल वन क्या करता है? चलें जी, अब जो आपकी एंटीजन थी वो एक्सोजिनस थी, बाहर से कोई बैक्टीरिया इंटर हुआ, कौन? सॉरी इसको ही साफ कर दिया, बैक्टीरिया इंटर हुआ किसके अंदर? Macrophage के अंदर। Macrophage इसको किसके जरिए बाहर जाहिर करेगा? टू के जरिए। तो यहां पर कौन सा सेल बन जाएगा? CD four cell बन जाएगा। पहले किसके जरिए? टीसीआर के जरिए, फिर क्या भेजेगा? CD four. अब आ गया सेकंड सिग्नल की बारी। किसकी बारी? Second signal. अगर यहां से सेकंड सिग्नल आता है आपका इंटरल्यूकिन ट्वेल्व या फिर इंटरफेरॉन गैमा, तो आपका CD four क्या बन जाएगा? टी हेल्पर सेल वन बन जाएगा। क्या बन जाएगा? टी हेल्पर सेल वन। अब इस टी हेल्पर सेल वन का क्या काम होता है? अब यहां से इंटरेस्टिंग स्टोरी स्टार्ट होगी, जैसा कि अलीशान ने क्वेश्चन भी किया था। अब टी हेल्पर सेल वन बन गया ये। अब टी हेल्पर सेल वन एक्टिव हो चुका है, एक्टिव हो गया है। अब इसका फंक्शन स्टार्ट होगा कि ये फंक्शन कैसे करता है। अब इसका फंक्शन ये है कि टी हेल्पर सेल वन सेक्रीट करता है आपका इंटरफेरॉन गैमा। क्या सेक्रीट करता है? वो वही जो उसका सेकंड सिग्नल था, इंटरफेरॉन गैमा सेक्रीट करेगा। इंटरफेरॉन गैमा आपकी बॉडी में, स्किन में, टिश्यूज में जितने भी Macrophage पड़े हुए हैं, कौन पड़े हुए हैं, उनको एक्टिव कर देगा। और जब Macrophage एक्टिव होते हैं तो उनकी एक्टिव फॉर्म को कहते हैं एपिथेलियॉइड, एपिथेलियॉइड सेल्स। क्या कहते हैं इनको? एपिथेलियॉइड सेल्स कहते हैं। मैं रिपीट कर रहा हूं इस कंसेप्ट को कि जैसे ही टी हेल्पर सेल वन एक्टिव हो गया तो टी हेल्पर सेल वन क्या सिक्रीट करेगा आपका? Interferon gamma. Interferon gamma macrophages के पास जाएगा, उनको एक्टिव कर देगा, तो वो क्या बन जाएंगे? Epithelioid cell. अब एपिथेलियॉइड सेल्स का काम क्या है कि आपकी बॉडी में कोई पैथोजन आ गया है, जैसा कि टीबी आ गया, क्या आ गया है? टीबी। तो ये पहले जाएंगे उसको मारना चाहेंगे, लेकिन टीबी बहुत हार्ड किस्म का, बहुत जिद्दी किस्म का बैक्टीरिया होता है। कहता है मैं आपसे नहीं मरने वाला। तो कहता है अगर नहीं मरोगे तो मेरे पास एक और बैकअप प्लान है। तो बैकअप प्लान इसके पास क्या होता है कि आपके एपिथेलियॉइड सेल्स जो है ना, ये क्या करते हैं, इसके इर्द गिर्द दीवार बना लेते हैं इस तरह की। क्या हो जी, अगर तुम मरोगे नहीं ना तो हम तुम्हें यहां से बाहर भी नहीं जाने देंगे। महदूद कर देते हैं, इसके गिर्द एक किस्म की दीवार बना देते हैं, वॉल ऑफ कर लेते हैं इसको। क्या कर लेते हैं? वॉल ऑफ। अब वॉल ऑफ हो गया। अब यही आपके एपिथेलियॉइड सेल्स मजीद खुद को मजबूत करने के लिए ये क्या करते हैं, आपस में इत्तेफाक कर लेते हैं। कैसे इत्तेफाक कर लेते हैं? ये कहते हैं कि चलें जी इत्तेफाक करते हैं कि हम दो सेल्स आपस में मिल जाते हैं। ये ऐसे आपस में मिलना शुरू हो जाते हैं, आपस में मिलना, यानी दो सेल्स आपस में मर्ज हो जाएंगे। ये दो सेल्स होंगे ना इस तरह, तो ये आपस में मर्ज हो जाएंगे इस तरह, दो सेल तीन सेल आपस में मर्ज होना शुरू हो जाते हैं और ये बड़े बड़े सेल्स बनना शुरू हो जाते हैं। इनको फिर बोलते हैं एपिथेलियॉइड जायंट सेल्स।
क्या कहते हैं एपिथेलियाइड? जायंट सेल्स बनते हैं। अब ये बड़े बड़े से सेल्स बन जाते हैं। अब ये बड़े सेल्स बन गए। अब वो कहते हैं कि टीबी तुम चालाक बन रहे थे ना, जरा मैं पूछता हूं तुमसे। अब आपके जो जायंट एपिथेलियाइड सेल्स हैं ये एक और चीज सिक्रीट करेंगे जिसे हम क्या कहते हैं, tumour necrosis factor alpha. Tumour necrosis factor alpha. ये थोड़ा बार बार आएंगे ये cytokines, इनको याद करते हैं, ठीक है। ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा आएगा। ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा क्या काम करेगा कि आपके जो पीछे क्या पड़े हुए थे, CD8 पड़ा हुआ था। क्या पड़ा हुआ था? CD8 positive cytotoxic cells बने हुए थे, उनको बुला लेगा, आ जाइए जरा इधर, हमने आपका शिकार पकड़ा हुआ है। तो टी सेल्स आ जाएंगे और टी सेल्स मजीद आके इसके गिर्द ऐसे कॉलर बना लेंगे। क्या बना लेंगे? कॉलर बना लेंगे। इसके इर्द गिर्द मजीद एक दीवार बना लेंगे। अब मजीद वाल ऑफ हो गया है। ये जो सारा अभी तक बना है इसे कहते हैं ग्रेनुलोमा। क्या कहते हैं इसे? ग्रेनुलोमा कहते हैं इसे, ग्रेनुलोमा। ये ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन है। मैं इसको रिपीट करता हूं दोबारा शुरू से कि आपका क्या बना। यहां से ऊपर से कोई भी एक्सोजीनस आया, ये सारा प्रोसेस हुआ तो टी हेल्पर सेल 1 क्या हो गया? एक्टिव हो गया। टी हेल्पर सेल 1 जैसे ही एक्टिव होगा वो क्या सिक्रीट करेगा? आपका इंटरफेरॉन गैमा एक्टिव करेगा। इंटरफेरॉन गैमा Macrophages को कहेगा आप क्या बन जाओ, एपिथेलियाइड सेल्स। एपिथेलियाइड सेल्स पहले टीबी को मारना पसंद करेंगे, वो उसको नहीं मार पा रहे, वो ज्यादा हैवी है। कहते हैं हम अगर हम आपको मार नहीं पा रहे तो हम आपको जिंदा भी नहीं जाने देंगे। वो उसके गिर्द क्या कर लेंगे? दीवार बना लेंगे। दूसरा काम वो क्या कर लेंगे, आपस में इत्तेफाक कर लेंगे, जॉइंट सेल्स बना लेंगे। अब ये आपके जॉइंट सेल्स क्या करेंगे? इंटरफेरॉन अल्फा को, इंटरफेरॉन क्यों नहीं लिख रहा, इंटरफेरॉन अल्फा को सिक्रेट करेंगे, sorry tumour necrosis factor alpha.
इंटरफेरॉन अल्फा को।
Tumour necrosis factor alpha किन के पास जाएगा? CD8 के पास। उनको बुलाएगा और टी सेल्स मजीद आके इसके इर्द गिर्द क्या बना देंगे? कॉलर बना देंगे। क्या बना देंगे? कॉलर। तो इस तरह बीच में टीबी फंस गया, उसके इर्द गिर्द एपिथेलियाइड सेल्स, फिर जायंट सेल्स, फिर ऊपर क्या आ गया आपके CD8 T cells आ गए। तो ये मुकम्मल एक वो बन जाता है, एक गढ़ा सा बन जाता है। इसे क्या बोलते हैं? ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्रैनुलोमा। तो ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन की शक्ल में अब आपका जो बीच में टीबी पड़ा हुआ था, टीबी है और उसके इर्द गिर्द Macrophages यानी एपिथेलियाइड सेल्स पड़े हुए हैं, इनके दरमियान जंग जारी रहती है, हमले होते रहते हैं, कुछ उधर से हमले होते हैं, कुछ उधर से हमले होते हैं, भले वो ताकतवर है लेकिन हमले जारी है। तो इनमें कुछ टीबी मर जाते हैं, कुछ आपके एपिथेलियाइड सेल्स मर जाते हैं। तो बीच में क्या होती है? नेक्रोसिस होती है। कौन सी? नेक्रोसिस। ये नेक्रोसिस की टाइप होती है कजेटिंग नेक्रोसिस। क्या?
काजेटिंग नेक्रोसिस। ये वो टाइप होती है कि बीच में आपकी नेक्रोसिस हो जाएगी और आपका पस सा बन जाएगा बीच में, ठीक है। कुछ टीबी मरे पड़े होंगे, कुछ एपिथेलाइट सेल्स मरे पड़े होंगे और बाहर से टी सेल्स या इनकी क्या बनी हुई होगी, दीवार बनी हुई होगी। तो इस तरह ये क्या बन जाता है, अब इसे क्या कहते हैं, ग्रैनुलोमा कहते होते हैं। समझ आ गया है, पक्की बात है। अब आपके जो कुछ टी सेल्स हैं यहां पर, ये जो टी हेल्पर सेल वन थे, जब वो टीबी को मार लेंगे वो भी एपोप्टोसिस के जरिए मर जाएंगे, लेकिन कुछ टी हेल्पर सेल वन किसके तौर पर रहेंगे, मेमोरी सेल के तौर पर रहेंगे, ताकि दोबारा टीबी आए और हम उसकी ऐसी तैसी कर दें। समझ आ गया है? इसको रिपीट करूं मैं एक बार फिर रिपीट करूं, रिपीट करने की जरूरत है? पक्की बात है, साफ कर दूं मैं इसको? चले अब हम टी हेल्पर सेल टू की तरफ जाते हैं कि टी हेल्पर सेल टू किस तरह बनता है। बन तो वो गया था कि ये एक्टिव कैसे होता है और एक्टिव होकर ये काम कैसे करता है।
जो सी डी एट होता है ये एक्टिव होता है या इनएक्टिव होता है?
सी डी एट एक्टिव फॉर्म में होगा तो वो आएगा।
उसका तो सेकंड सिग्नल इंटरल्यूकिन टू था, तो फिर ये ट्यूमर नेक्रोसिस
सी डी एट साइड पे एक्टिव पड़ा होता है, ठीक है। उसको कौन एक्टिव करता है, एमएचसी क्लास वन एक्टिव करती है। उसका रोल एमएचसी क्लास टू के साथ नहीं है, वो सी डी एट एक्टिव पड़ा हुआ है, सी डी एट साइटोटॉक्सिक सेल है, उसी को यही एक्टिव करेंगे। आपका हमने ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा जा रहा था, ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा जाके सिर्फ उसको बुलाता नहीं है, उसको जाके कहता भी है कि यहाँ पे आपका दुश्मन आया हुआ है, तो वो जाके उसको एक्टिव करता है वहां पर, तो वो एक्टिव होके आएगा ना।
लेकिन एमएचसी क्लास वन तो उस वक्त एक्टिवेट होती है जब
ठीक है, ठीक है, यहाँ पर एमएचसी क्लास मुझे आपकी बात समझ आ गई, यहाँ पर एमएचसी क्लास वन एक्टिवेट नहीं होगी, इसको ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा जाके एक्टिव करेगा। ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा उसके पास जा रहा था ना और उसको बुला के आ रहा था, वो उसको जाके एक्टिव करेगा और उसको लेके आएगा। क्योंकि ये आपकी एक्सोजिनस एंटीजन थी तो यहाँ पर एमएचसी क्लास वन शो नहीं होगी। तो अब हम पढ़ते हैं कि T helper cell two, T helper cell two कैसे काम करते हैं, वो कैसे एक्टिव होते हैं और वो कैसे प्रोसेसिंग करते हैं सारी। अब सेम वही चीज, ये आपका क्या है, ये नजर आ रहा है ये वाला कलर कि मैं चेंज कर दूं कलर आ रहा है टी, ये आपका क्या पड़ा हुआ है, कोई भी टी सेल पड़ा हुआ है, ठीक है, हमें नहीं पता कौन सा पड़ा हुआ है। अब आपका कोई भी एक्सोजिनस इंटर, इंटर हुआ, ठीक है, अब एक्सोजिनस था, बाहर वाला था, तो कौन सी क्लास शो होगी, एमएचसी क्लास टू शो होगी। और यहां पर कौन सा सेल बनेगा फिर, सी डी फोर बनेगा। अब ये टीसीआर के जरिए पहले देखेगा, फिर क्या भेजेगा कंफर्मेशन के लिए, सी डी फोर भेजेगा। अब सेकंड सिग्नल की बारी आएगी, आएगी ना सेकंड सिग्नल की बारी। अब सेकंड सिग्नल यहां से सी डी सी डी ट्वेंटी एट और यहां से B7। अगर सेकंड सिग्नल ये वाला होगा, या फिर याद करें टी हेल्पर सेल 2 कब बन रहा था, जब सेकंड सिग्नल क्या था twenty four by seven, interleukin 2, interleukin 4, या फिर ये इनमें से कोई भी सेकंड सिग्नल होगा तो आपका जो CD4 helper cell है ये क्या बन जाएगा, टी हेल्पर सेल 2 बन जाएगा। क्या बन जाएगा, टी हेल्पर सेल 2। तो इस तरह ये टी हेल्पर सेल 2 बन जाएगा। अब टी हेल्पर सेल 2 बन गया। अब इस टी हेल्पर सेल 2 का क्या फंक्शन है, सिंपल सा। अब टी हेल्पर सेल 2 अपना फंक्शन अलग से करेगा, टी हेल्पर सेल 1 ने अपना अलग तरीके से काम किया था, टी हेल्पर सेल 2 अपने अलग तरीके से काम करेगा। टी हेल्पर सेल 2 कैसे काम करेगा? टी हेल्पर सेल 2 कहता है कि मैं जो है ना हेल्प लूंगा, जैसा कि मेरा नाम है टी हेल्पर सेल, वो कहता है टी हेल्पर सेल 1 कहता है कि मैं तो गामा पहलवान हूं, मैं किसी से हेल्प नहीं लूंगा, भले मैं हेल्पर सेल हूं, मैं जाके खुद लड़ूंगा। लेकिन टी हेल्पर सेल 2 कहता है मैं भी गामा पहलवान नहीं हूं, मैं बेचारा वीक सा हूं, तो मुझे जो है ना हेल्प चाहिए। ये फिर क्या करेगा, ये T helper cell, T helper cell 2 जो है ना ये दो चीजें सेक्रेट करेगा। क्या सेक्रेट करेगा, इंटरल्यूकिन 4, इंटरल्यूकिन 4 और इंटरल्यूकिन 5 सेक्रेट करेगा। ये दो चीजें सेक्रेट करेगा। ये दो चीजें किसके पास जाएंगी, आपके बी सेल्स के पास। किसके पास, बी सेल्स के पास पहुंच गई जी। बी सेल्स के पास पहुंच के उसको कहेंगे कि आप क्या बन जाए, प्लाज्मा सेल्स बन जाए। और प्लाज्मा सेल्स को कहेंगे आप क्या बना दें, एंटीबॉडीज। एंटीबॉडीज की कितनी टाइप होती हैं, आईजीजी, आईजीएम, आईजीडी, आईजीई और आईजीए, पांच टाइप्स होती है। अब हमें ये नहीं पता कि कौन सी एंटीबॉडी बननी है, इनमें से कौन सी टाइप बननी है, वो किस पे डिपेंड करती है कि ये इंटरल्यूकिन 4 आ रहा है या फिर इंटरल्यूकिन 5 आ रहा है। मुझे एक बात बताएं, वो कौन सी एंटीजन होती है जो आपके बी सेल की सरफेस के ऊपर पहले से मौजूद होती है? कौन सी होती है? आईजीएम होती है। कौन सी होती है? आईजीएम। ये आपकी, सॉरी अभी नहीं हुआ इसको, आईजीएम ये इसकी सरफेस के ऊपर मौजूद होती है। आईजीडी भी मौजूद होती है, लेकिन आईजीडी का फंक्शन अभी तक मालूम नहीं किया गया कि उसका फंक्शन क्या होता है। चले, टी हेल्पर सेल 2 ने let's suppose that interleukin 4 secrete कर दिया, 5 नहीं किया, 4 कर दिया। वैसे कर दोनों सकता है, लेकिन इस दफा एंटीजन कुछ इस तरह की थी कि उसने इंटरल्यूकिन 4 सेक्रेट कर दिया। इंटरल्यूकिन 4 जाएगा आपके बी सेल्स के पास और कहेगा कि आप प्लाज्मा सेल्स को कुछ इस तरह एक्टिव करें कि प्लाज्मा सेल जो एंटीबॉडी बनाए वो होनी चाहिए आईजीजी और आईजीई। कौन सी? आईजीजी और आईजीई। यानी कि अगर आपका T helper cell 2 interleukin 4 secrete कर रहा है तो आपकी एंटीबॉडी कौन सी बनेगी?
आई जी जी आई जी ई। और अगर आपका टी हेल्पर सेल टू सेक्रेट कर रहा है आपकी इंटरल्यूकिन फाइव, तो फिर ये बी को कहेगा कि आप इसको कुछ इस तरह एक्टिव करें कि जो एंटीबॉडी बने वो आई जी ए बने, आई जी ए बने। अब आप कह रहे होंगे कि हम इनको याद कैसे रखें, यहां पर भी कोई फार्मूला होना चाहिए जिससे ये हमें याद रहे, भूले ना। तो यहां पर भी एक फार्मूला है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। क्या फार्मूला है? आजकल कौन सी जी चल रही है, थ्री जी है कि फोर जी है? वैसे तो फाइव जी भी चल रही है, लेकिन बिश्केक में और पाकिस्तान में फोर जी चल रही है। तो फोर जी ई, इंटरल्यूकिन फोर होगा तो आई जी जी और आई जी ई होगी। समझ आ गया? इंटरल्यूकिन फोर सिक्रीट होगा तो एंटीबॉडी कौन सी बनेगी? आई जी जी और आई जी ई बनेगी। लेकिन अगर आपका इंटरल्यूकिन फाइव है तो अरबी में फाइव को किस तरह लिखते हैं? कुछ, बल्कि ये तो दिल बना रहा हूं मैं, हैं, इस तरह लिखते हैं, उल्टा उल्टा ऐसे लिखते होते हैं ना। ये ए नहीं बन गया, ए बन गया, तो इंटरल्यूकिन फाइव का क्या बन गया? ये इस तरह, ये अगर ऐसे कर दे ए बन गया, तो इंटरल्यूकिन फाइव होगा तो वो कौन सी एंटीबॉडी बनाएगा? <laughs> धक्के के साथ जैसे बना तो लिया ना कि आई जी ए तो बन गई है ना, आपको तो याद रहेगी ना कि अगर फोर हो, इंटरल्यूकिन फोर हो तो फोर जी ई होगा, आई जी जी और आई जी ई होगा। और अगर आपका बन रहा है कि उल्टा दिल बन रहा है, हैं, पांच बन रहा है, तो आई जी ए होगा। इसको ए कर लें, धक्के से ही ए कर लें, तो आई जी ए आपकी एंटीजन बने, आपकी एंटीबॉडी बनेगी। समझ आ गया है? मैं इसको रिपीट कर देता हूं कि जब आपका T helper cell, T helper cell two active हो जाता है तो ये इंटरल्यूकिन फोर और इंटरल्यूकिन फाइव रिलीज करता है। अगर इंटरल्यूकिन फोर होगा तो आई जी जी और आई जी ई बनेगी, अगर इंटरल्यूकिन फाइव होगा तो आई जी ए बनेगी। समझ आ गया? अब हम टी हेल्पर सेल सेवनटीन की तरफ जाते हैं। मेन यही दो थे, इंपॉर्टेंट यही थे, टी हेल्पर सेल वन और टी हेल्पर सेल सेवनटीन। बाकी T helper cell, sorry, T helper cell one और टी हेल्पर सेल टू मेन थे। टी हेल्पर सेल सेवनटीन और रेगुलेटरी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है एमसीक्यूज के हवाले से, लेकिन हम उनको देख लेते हैं ताकि हमें कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए कि चीजें क्या होती हैं और किस तरह होती हैं। चलें जी, फिर दोबारा उसी कंडीशन में आ जाए। अब मेरे ख्याल में वो तो सही जा रहा है बच्चे, तो बहुत आगे जाएगा। चले अब हम देखते हैं। अब मेरे ख्याल में वो शक्ल दोबारा बनाने की जरूरत तो नहीं है कि Macrophage आएगा टी सेल के पास उसको एक्टिव करेगा। बस अब सिंपल सा इतना बता देता हूं कि अगर आपका अभी सेकंड सिग्नल क्या हो, सेकंड सिग्नल आपका इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 6 और ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा हो, तो फिर आपका कौन सा सेल एक्टिव हो जाएगा? टी हेल्पर सेल 17। इसका कलर चेंज कर लेते हैं, टी हेल्पर सेल 17 एक्टिव हो जाएगा। अब टी हेल्पर सेल 17 का रोल क्या होता है कि आपका टी हेल्पर सेल 17, जैसा कि नाम से ही इसको नाम भी इसीलिए दिया गया है कि ये इंटरल्यूकिन 17 रिलीज करेगा। क्या रिलीज करेगा? आसान से है, कोई मुश्किल नहीं है। इंटरल्यूकिन 17 रिलीज करेगा। अब इंटरल्यूकिन 17 का काम क्या होता है कि पहली बात तो ये फेगोसाइटोसिस, फेगोसाइटोसिस को इंक्रीज करता है। किसको? फेगोसाइटोसिस को। मतलब आपके जो डेंड्राइटिक सेल्स हैं या आपके जो मैक्रोफेजेस सेल हैं उनकी फेगोसाइटोसिस बढ़ा देगा, वो ज्यादा फेगोसाइटोसिस, ज्यादा चीजों को इंगल्फ करना शुरू कर देंगे। दूसरी चीज कि ये इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 6 और आपका जो है ना ये कीमोटैक्टिक फैक्टर, कौन से? कीमोटैक्टिक फैक्टर, इसके इनके बारे में सुना हुआ है? कीमोटैक्टिक फैक्टर के बारे में सुना हुआ है? थोड़ा थोड़ा सा सुना हुआ है, चले ना हो परेशान। ये आपका इंटरल्यूकिन 17 क्या करता है? इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 6 की प्रोडक्शन बढ़ा देगा। और इंटरल्यूकिन 1 और इंटरल्यूकिन 6 का काम क्या है? As a second signal for formation of T helper cell 17 जो पढ़ रहे हैं, इसी की मजीद वो कराएगा, मजीद टी हेल्पर सेल 17 बनेंगे। और कीमोटैक्टिक फैक्टर कौन सा होता है? इंटरल्यूकिन 8 होता है ये। और इसका काम क्या होता है? इंटरल्यूकिन 8 कीमोटैक्टिक, टैक्टिक मतलब होता है चीज को अट्रैक्ट करना। ये न्यूट्रोफिल्स जो आपके ब्लड में होते हैं उनको अट्रैक्ट करता है। उनको, ये आपके ब्लड में क्या पड़े हुए थे? न्यूट्रोफिल्स पड़े हुए थे, उनको अट्रैक्ट करता है कि आप बाहर आए और जहां पे इंफेक्शन हो रहा है उस पैथोजन के पास हैं और उसकी क्या करें? किलिंग करें। तो टी हेल्पर सेल 17 क्या सिक्रेट करता है? इंटरल्यूकिन 17। इंटरल्यूकिन 17 पहला काम क्या कर रहा था आपका? फेगोसाइटोसिस को इंक्रीज कर रहा है। दूसरा इंटरल्यूकिन 1 एंड इंटरल्यूकिन 6 जो कि इसी के लिए सेकंड सिग्नल काम करेंगे, मजीद टी हेल्पर सेल 17 बनेगा। और दूसरा कीमोटैक्टिक फैक्टर इंटरल्यूकिन 8 रिलीज करेगा जो क्या करेगा? न्यूट्रोफिल को अट्रैक्ट करेगा, न्यूट्रोफिल पैथोजन की जगह पे आएगा और उसकी किलिंग नहीं, एपोप्टोसिस नहीं होगी, न्यूट्रोफिल एपोप्टोसिस नहीं कराते होते, न्यूट्रोफिल्स फाइट करते हैं और उनको मारते होते हैं, ठीक है, आपके साइट ऑफ इन्फेक्शन। ये हम पैथोलॉजी में इन्फ्लेमेशन पढ़ेंगे ना, तब आपको डिटेल में समझ आ जाएगा ये सारा प्रोसेस कैसे होता
इंटरल्यूकिन 17 है, टी हेल्पर सेल
टी हेल्पर सेल 17 है, लेकिन ये रिलीज क्या कर रहा है? इंटरल्यूकिन 17 रिलीज कर रहा है। फिर ये जो इंटरल्यूकिन 17 है ये आगे सारे काम कर रहा है, ठीक है, समझ आ गया। इसके अलावा ये आपका इंटरल्यूकिन 22 भी रिलीज करता होता है। क्या? इंटरल्यूकिन 22। इंटरल्यूकिन 22 का काम क्या होता है? आपने इनेट इम्यूनिटी में कंपोनेंट्स में पढ़ा था डेफोसिन्स, डेफोसिन्स प्रोटीन पढ़ी थी, याद है कि मैं दिखाऊं दोबारा? पढ़े थे, एक सेकंड में आप दिखा भी देता हूं, अब मैं चला गया हूं। ये देखें, ये डेफिसिन्स पढ़े हुए हैं सेक्रेटेड प्रोटीन्स में, जो कि एंटी माइक्रोबियल प्रोटीन्स थी। अब उन प्रोटीन्स को कौन बनाता है यहां पर? आपका इंटरल्यूकिन 12, जो कि किसने सिक्रेट किया है? टी हेल्पर सेल 17 ने रिलीज किया। समझ आ गया है? टी हेल्पर सेल 17 को रिपीट करने की जरूरत है नहीं है जरूरत। आगे बढ़े, टी हेल्पर सेल रेगुलेटरी के पास जाते हैं आप, उनसे भी जरा सलाम दुआ कर लेते हैं। हैं बेचारा काफी देर से बैठा हुआ है इंतजार में कि मेरे पास कब आएंगे। सब्र का फल मीठा होता है, तो बहर मामा भी सब्र कर रही होगी क्योंकि सात बज गए हैं, उसने यूनिवर्सिटी बंद करनी है। मामा या बाबा जो बाहर बैठा होता है जैसे बंद करना है इसको यूनिवर्सिटी को। अब अगर आपका सेकंड सिग्नल कौन सा है, आपका अगर सेकंड सिग्नल है बीटा टू, याद करें ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा या फिर इंटरल्यूकिन 2, तो फिर आपका टी सी डी फोर क्या बन जाएंगे? टी रेगुलेटरी सेल्स बन जाएंगे। अब टी रेगुलेटरी सेल्स का काम क्या होता है? टी रेगुलेटरी सेल्स क्या होते हैं? अब let's suppose that कि आपके टी सेल्स जो है ना ज्यादा मिकदार में पैदा हो गए हैं, वो सी डी फोर भी हो सकते हैं, टी हेल्पर सेल 1 भी हो सकते हैं, टी हेल्पर सेल 1 भी हो सकते हैं, टी हेल्पर सेल 2 भी हो सकते हैं, टी हेल्पर सेल 17 भी हो सकते हैं, या फिर सी डी एट सेल्स भी हो सकते हैं। ये अगर ज्यादा मिकदार में बन गए हैं तो ये तो एक वक्त आएगा कि पैथोजन तो मर जाएगा, पैथोजन मर जाएगा, लेकिन हमने अपनी इस इम्यूनिटी को बंद भी तो करना है, इस सिस्टम को जो एक्टिव हुआ हुआ है, कि पैथोजन तो मर गए हैं, उसके बाद अगर ये एक्टिव रहेंगे तो ये तो हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देंगे, ऑटो इम्यून होंगे, अपनी बॉडी के खिलाफ एक्शन शुरू कर देंगे। या फिर बाज दफा कुछ टी सेल्स ऐसे रह जाते हैं जो नेगेटिव सिलेक्शन से गुजर आते हैं, वहां पर उनकी एपोप्टोसिस नहीं होती और वो ऑटो इम्यून होते हैं, अपनी ही बॉडी को मार रहे होते हैं। तो मैंने वहां पर कहा था कि वो सेल्स क्या बन जाते हैं? टी रेगुलेटरी सेल्स बन जाते हैं। अब यहां पे फंक्शन स्टार्ट होगा टी रेगुलेटरी सेल्स का। टी रेगुलेटरी सेल्स क्या करते हैं? टी रेगुलेटरी सेल्स टू चीजें, दो चीजें जो है ना ये सिक्रीट करते हैं, एक ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा और इंटरल्यूकिन टेन, दो चीजें, ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा और इंटरल्यूकिन टेन। इनका काम ही यही होता है कि जो चीजें बाकी रह गई हैं, देखिए इन्फ्लेमेशन की एक लिमिट होती है, आपके इम्यूनिटी के जो सेल्स एक्टिव हुए हैं उनकी एक लिमिट होती है, अगर वो लिमिट से भी ज्यादा बाहर जाके एक्टिव है और ज्यादा देर तक एक्टिव है तो वो तो आपकी बॉडी को मारना शुरू हो जाएंगे। तो वो एक लिमिट तक, यानी इतने दिन तक इन्होंने रहना है, फिर इनको हमने मारना है। जब उनके दिन पूरे हो जाएंगे तो आपके टी रेगुलेटरी सेल्स एक्टिव हो जाएंगे, ये इनको सिक्रीट करेंगे, ये जाके इनको इनएक्टिव कर देंगे। क्या कर देंगे? या फिर आपके ऑटो इम्यून टी सेल्स आ गए थे, उनको क्या कर देंगे? इनएक्टिव कर देंगे, ताकि वो ना बने और मजीद जो है ना बॉडी के खिलाफ किसी किस्म का कोई एक्शन ना हो। तो ये आपके टी रेगुलेटरी सेल्स का जो है ना वो एक्शन होता है, ठीक है। ये आपके basically transforming growth factor beta और इंटरल्यूकिन टेन, ये टी हेल्पर सेल और साइटोटॉक्सिक दोनों सेल्स की जो एक्टिवेशन होती है ना, उनकी एक्टिवेशन नहीं होने देते। जब वो एक्टिव नहीं होंगे तो वो काम भी नहीं करेंगे। तो इस तरह ये सारा प्रोसेस करता है। समझ आ गया? जल्दी से रीडिंग कर लें, आप भी बहुत ज्यादा थक गए मेरे ख्याल में, हैं? सब्र का फल मीठा होता है, अभी कोई कह रहा था ना, नहीं सब्र का फल हमेशा मीठा होता है। बहुत मीठा हो गया है, शुगर कम करें जरा।
लेक्चर बाद दावत है।
हाँ
लेक्चर बाद दावत नहीं।
नहीं, वो कह रहे हैं मीठा हो गया तो शुगर कम करनी पड़ेगी ना। अगर आप लोग कहते हैं मीठा नहीं है तो फिर दावत का प्रोग्राम करते। चले, Macrophage लिम्फोसाइट इंटरेक्शन ये क्या है? T helper cell one secrete interferon gamma which enhances the ability of monocytes and macrophages to kill the microbes they ingest. ये लाइन समझ आई है कि T helper cell one interferon gamma secrete करते हैं, जो आपके मोनोसाइट, मोनोसाइट क्या होते हैं? ये ब्लड में एक से तीन दिन तक रहते हैं, फिर क्या बन जाते हैं? Macrophage बन जाते हैं। तो ये Macrophage और मोनोसाइट्स को एबिलिटी को बढ़ा देते हैं, मतलब उनको एपिथेलाइट सेल्स बना देते हैं, टू किल the microbes, यानी टीबी वगैरह को किल करने के लिए। This function is also enhanced by interaction of, अच्छा यहाँ पर एक और प्रोसेस भी होता है कि CD four ligand आपके ये टी सेल, टी सेल जो कि CD four था, इसके ऊपर होगा CD forty ligand होगा, ठीक है, CD forty ligand, और आपका जो Macrophage था वो ऊपर से क्या देगा? CD forty देगा। क्या देगा? CD forty. जब ये प्रोसेस होगा तो आपका ये जो Macrophage है ये मजीद एक्टिव हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मजीद एक्टिव हो जाएगा। समझ आइए ये बात कि आपका जो CD four T cell है ये CD four ligand show करेगा और आपका Macrophage CD four receptor के जरिए इसको इंटरेक्ट करेगा और Macrophage मजीद एक्टिव होके मजीद एपिथेलाइट सेल्स बन जाएंगे। समझ आ रही है मेरी बात? नहीं समझ आई? आ गई है समझ? या मैं रिपीट करूं इसको? ये टी हेल्पर सेल वन थे ना, टी हेल्पर सेल वन थे ना, टी हेल्पर सेल वन हमने कहा था क्या सिक्रीट करते थे? इंटरफेरॉन गैमा, जो Macrophages को एपिथेलाइट सेल्स बनाते थे। एक तो तरीका वो था। दूसरा तरीका इनका ये है कि ये क्या ऊपर शो करते हैं? CD four forty ligand, और जो Macrophages पड़े हुए हैं उनके पास पड़ा था CD four receptors, वो इंटरेक्ट करते हैं। अब यही Macrophages दोबारा क्या बन जाते हैं? एपिथेलाइट सेल्स बन जाते हैं, और एपिथेलाइट सेल्स वही जाके उसके गिर्द वॉल ऑफ कर लेंगे और वही प्रोसेस दोबारा होगा। समझ आ गया है?
अच्छा, Macrophages also activate lymphocytes via antigen presentation, वो जो मैंने सारा तरीका बताया है वो वाला, यानी एंटीजन प्रेजेंट हो गया और उसी तरीके से एक्टिव हो गए। ये दो तरीके हैं, या तो इसके जरिए या फिर उसके जरिए एक्टिव होगा। समझ आ गया है? आगे देखें साइटोटॉक्सिक टी सेल्स कैसे काम करते हैं, आपने पढ़ा हुआ, सिंपल सी रीडिंग है। Kills virus, uh, infected cells, neoplastic, neoplastic cells कौन से होते हैं? Cancer cells. Donor graft cells by inducing apoptosis, हमने कोई डोनर से किसी ने कोई सेल्स दिए हैं, वो सेल्स जो है ना वो ऑटो इम्यून हो गए हैं, हम, हमने किसी से सेल्स लिए हैं, जैसे किसी से कोई ब्लड लिया है तो उसमें एंटीबॉडीज ऐसी थी कि हमारी एंटीजन को ही मार रही है, तो उनको भी हम इसी तरीके से मारते हैं। Release cytotoxic granules containing perforins proteins, perforin granzymes, cytotoxic T cells have CD8 which binds to MHC class 1, ये तो आपको पता है ना सारा। और regulatory T cells help maintain specific immune tolerance by suppressing CD4 and CD8 T cells, उनको सप्रेस कर देते हैं। Effect, functions identified by expression of, अच्छा इनके ऊपर ये ये चीजें लगी होती है। टी रेगुलेटरी सेल्स के सरफेस के ऊपर CD3 भी होता है, उसके सरफेस पर CD4 भी होता है, CD25 भी होती है और FOXP3 भी होती है। Activated T regulatory cells produce anti inflammatory cytokines, interleukin 10 और ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा। अच्छा, अगर इसकी कमी हो जाए, आपके रेगुलेटरी सेल्स ना हो, तो आपको कौन सी डिजीज होंगी? आपको अपेक्स हो जाएगी। क्या हो जाएगी? आईपेक्स हो जाएगी। आईपेक्स क्या होती है कि आपका इम्यून, इम्यून डिसरेगुलेशन हो जाएगी, ठीक है, आपको पोली एंडोक्राइनोपैथी हो जाएगी, इंटेरोपैथी हो जाएगी, एक्स लिंक्ड सिंड्रोम हो जाएंगे। तो ये जेनेटिक डेफिशिएंसी ऑफ फॉक्स थ्री, बेसिकली जो फॉक्स थ्री है इसकी कमी हो जाती है तो ऑटो इम्यूनिटी हो जाती है। ऑटो इम्यूनिटी कैसे होगी? फॉक्स थ्री नहीं होगा, टी रेगुलेटरी सेल्स नहीं बनेंगे, टी रेगुलेटरी सेल्स नहीं बनेंगे तो जो अपनी बॉडी के खिलाफ जो ऑटो इम्यून सेल्स बने हुए थे उनकी डेथ नहीं होगी, तो ये ऑटो इम्यूनिटी हो जाएगी, अपनी बॉडी के खिलाफ ही क्या बन जाएंगी? टी सेल्स बन जाएंगे। करेक्टराइज्ड बाय इंटेरोपैथी, एंडोक्राइनोपैथी, वही चार बातें बताएगा। Nail dystrophy, dermatitis, skin infection होते हैं और अदर इम्यून डर्मेटोलॉजिकल कंडीशन हो जाती है associated with diabetes in male infants. ये भी, ये बस याद करने वाला सिंपल सा रट्टे वाली चीज थी, ठीक है, आप इसको याद कर लेंगे। ऊपर अब रीडिंग इसकी भी रह गई थी, बल्कि एक सेकंड, वो यहाँ पर थी, 2019 एडिशन में थी, ये देखें, ये थोड़ी सी रह गई थी। अब क्या है, टी सब, सब टाइप्स थी। सबसे पहले टी हेल्पर सेल 1 क्या सेक्रीट करते हैं? इंटरफेरॉन गैमा और इंटरल्यूकिन 2, ये बातें मैंने बता दी हैं, बस उसने टेबल में रिवाइज कराया है। और ये टी हेल्पर सेल 2 क्या सेक्रीट करते हैं? ये सारी चीजें सेक्रीट करते हैं। टी हेल्पर सेल 17 ये चीजें सेक्रीट करते हैं। टी रेगुलेटरी सेल्स ये चीजें सेक्रीट करते हैं। और इनका फंक्शन क्या होता है कि macrophages and cytotoxic T cells को जो है ना किल करता है फेगोसाइटाइज माइक्रोब के जरिए, ठीक है। ये मैंने सारा प्रोसेस बताया, जैसे टीबी हो गया। Activates eosinophils and promotes production of IgE for parasite defense। ये IgE product T helper cell 2 interleukin 4 भेजेंगे तो क्या बनेगी? आईजी आईजीजी और आईजीई, तो आईजीई बनवाते होते हैं। ये क्या करता है? Immunity against extra cellular microbes, यानी जो एक्स्ट्रा सेलुलर माइक्रोब्स होंगे जो बाहर से आएंगे तो उनकी इंडक्शन ऑफ न्यूट्रोफिलिक इन्फ्लेमेशन, यानी न्यूट्रोफिल्स को कीमोटैक्ट करेगा। याद है ये न्यूट्रोफिलिक वो कीमोटैक्टिक फैक्टर रिलीज कर रहा था, तो वो उसको बुलाएगा और वो उसको जाके जाके मारेंगे। और ये प्रिवेंट्स ऑटो इम्यूनिटी, और ये किसको डिफेंस करता है? टी रेगुलेटरी सेल्स, अभी भी हमने पढ़ा है, ऑटो इम्यूनिटी को बचाता है। अच्छा, इंड्यूस्ड बाय, इसका सेकंड सिग्नल कौन सा होता है? यानी second induced by second signal, इसका क्या होता है? इंटरफेरॉन गैमा और इंटरल्यूकिन, और इसका इंटरल्यूकिन 2, इंटरल्यूकिन 4 और B7, इसका transforming growth factor beta, interleukin 1, interleukin, और इसका ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा और इंटरल्यूकिन। अच्छा, इनको इनहिबिट कौन कौन करता होता है? आपके टी हेल्पर सेल 1 को इंटरल्यूकिन 4, इंटरल्यूकिन 10 इनहिबिट करेगा, जो कि किससे रिलीज होते हैं? टी हेल्पर सेल 2 से। और इसको टी हेल्पर सेल, ये मुखालिफ होते हैं एक दूसरे के, दुश्मन होते हैं। T helper cell 2 T helper cell 1 को रोकता है, T helper cell 1 T helper cell. अब टी हेल्पर सेल 1 क्या सिक्रीट करेगा? इंटरफेरॉन गैमा, जो जाके इसको रोक देगा, इसको इनहिबिशन कर देगा कि ये पैदा ना हो। और टी हेल्पर सेल 17 की इनहिबिशन कौन करता है? इंटरफेरॉन गैमा और इंटरल्यूकिन 4, और टी रेगुलेटरी सेल्स की इंटरल्यूकिन 6। अच्छा, यानी कि अगर डेफिशिएंसी हो जाए तो ऑफ कोर्स माइकोबैक्टीरियल डिजीज यानी टीबी के इन्फेक्शन हो जाएंगे, क्योंकि ये टीबी टी हेल्पर सेल 1 किसको रोक रहा था? टीबी को रोक रहा था, तो उसके इन्फेक्शन हो जाएंगे। अगर टी रेगुलेटर की डेफिशिएंसी हो जाए तो अपेक्स, अभी हमने पढ़ा है कि ऑटो इम्यून डिजीज हो जाएंगे आपको। ये यहाँ पे मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगा सबसे, मैंने सारा कुछ समझा दिया है, छोटा सा क्वेश्चन भी होना चाहिए कि अगर टी हेल्पर सेल 17 की कमी हो गई है तो हाइपर आईजीई सिंड्रोम हो जाती है, कैसे? ये कंसेप्ट यहां पर छुपा हुआ है और फोर जी ई में छुपा हुआ है। दोनों चीजों को मैच करो और आंसर करो, कोई भी।
क्योंकि वो इंटरल्यूकिन फोर रिलीज करते रहते हैं, तो आई जी ए ज़्यादा हो जाता है।
अली तुम चुप करके बैठो, कोई और बताए आंसर करे। सोचो, दिमाग लड़ाओ, कंसेप्ट इसी में छुपा हुआ है, इंटरल्यूकिन 4 में और फोर जी ई में।
क्वेश्चन रिपीट करें।
क्वेश्चन ये है कि अगर आपके टी हेल्पर सेल 17 की डेफिशिएंसी हो जाती है तो आपको हाइपर आईजीई यानी आपकी आईजीई बढ़ जाएगी। सोचे, हिंट दूं मैं? हिंट देता हूं, हिंट देता हूं, फिर आप आंसर कीजिएगा। अच्छा, टी हेल्पर सेल 17 को कौन इनहिबिट करता है? टी हेल्पर सेल 4, यानी अगर टी हेल्पर सेल 4 इंक्रीज हो जाएगा तो ये किसको इनहिबिट करता है? टी हेल्पर सेल, तो टी हेल्पर सेल 17 क्या हो जाएगा?
इंटरल्यूकिन फोर इंक्रीज हो गया तो इसको
टी हेल्पर सेल 17 कम हो जाएगा ना, यानी उसकी डेफिशिएंसी हो जाएगी। तो टी हेल्पर सेल 17 की क्या हो रही है? डेफिशिएंसी हो रही है ना, मतलब बढ़ कौन रहा है फिर? ये समझ आ गई है बात? इसके आगे तो आंसर कर दो प्लीज।
इंटरल्यूकिन फोर ही आई प्रोटीन बनाता है।
वेरी गुड। इंटरल्यूकिन याद करें, इंटरल्यूकिन फोर, फोर जी ई, ई की प्रोडक्शन कौन करा रहा था? इंटरल्यूकिन फोर प्रोड्यूस करा रहा था। इंटरल्यूकिन फोर बढ़ गया है ना, तो आईजीई की प्रोडक्शन भी बढ़ जाएगी ना। जब इसकी प्रोडक्शन बढ़ जाएगी तो इसे क्या कहते हैं? हाइपर, हाइपर आईजीई सिंड्रोम कहते हैं। समझ आ गया है? अब कौन इसको आंसर करना पसंद करेगा? बता भी दिया है मैंने, फिर भी
हो गया नहीं।
बता
नहीं रह गया, रह कुछ नहीं गया, फिर भी कौन बताना चाहेगा? इसको रिपीट कौन करेगा? वहीं बैठे बैठे।
अगर इंटरल्यूकिन फोर ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है तो हमने ये पढ़ा है कि इंटरल्यूकिन फोर आईजीई प्रोटीन बनाता है, और अगर जैसा आप बता रहे हैं कि इंटरल्यूकिन फोर ज़्यादा है तो आईजीई प्रोटीन ज़्यादा होंगी, जो कि हाइपर आईजीई सिंड्रोम होगा।
हम्म हम्म हाइपर आईजी सिंड्रोम हो जाता है। ठीक है, समझ आ गया है? कोई चीज रह तो नहीं गई? मैं देख लूं कि शायद कोई चीज रह ना गई हो, मेरे ख्याल में हर एक चीज हो गई है। कोई सवाल हो आप लोगों का, चीज समझ ना आई हो? कल इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे कि बी सेल्स जो है ना वो कैसे मैच्योर होते हैं, बी सेल्स एक्टिव कैसे होते हैं और बी सेल का फंक्शन कैसे होता है। जब दोनों हम पढ़ लेंगे ना, फिर ये जो हमने ये वाला अपना टॉपिक छोड़ा है, ये वाला, इसको फिर हम सिर्फ रीड करेंगे, आपको समझ आ जाएगा। ठीक है, चलें जी, अल्लाह हाफिज।